Hello friends, welcome to our own channel how to. तो आज हम आपको बताने वाले हैं biscuits manufacturing business. तो ये जो आप सबको पता है और ऑलमोस्ट सारे लोग biscuits खाते हैं। हमने पहले भी एक ऐसी वीडियो बनाई है, लेकिन वो घर से, जो आप घर से स्टार्ट कर सकते हो उसके बारे में है। आज जो हम बता रहे हैं वो एक बड़ा बिजनेस, जहाँ पर आप एक स्मॉल स्केल, जहाँ पर आप एक बड़ी जगह लेके मशीन्स वगैरह सेटअप करके एक बिज़नेस स्टार्ट कर सको, ये उस पर है। तो इसमें हम बताएंगे कि इसमें आपको कितने Investment लगेगा और कितना प्रॉफिटेबिलिटी होगा, उसके बाद कितने आपको लोग चाहिए होंगे इस बिज़नेस को रन करने के लिए, कितना कैसे Customers आपको चाहिए होंगे, कौन सी Machinery आपको चाहिए होगी, रॉ मटेरियल आपका क्या होगा, मार्केट स्ट्रेटजी क्या होगी। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि आपको इसमें रिसर्च कर, क्या करना है। जैसे कि बहुत सारे biscuits मार्केट में अवेलेबल है, ये आपको भी पता है, ठीक है। तो अब आपको कौन सा biscuit बनाना है, किस टाइप के biscuit अब लोग प्रेफर कर रहे हैं। अब जैसे कि अभी आप, अम, अभी आप कोई क्रीम biscuit लॉन्च करो नया, ठीक है, बहुत कम लोग हैं जो क्रीम biscuit खाते हैं और ऑलमोस्ट कुछ लोग खाते हैं जो ऑलरेडी खाते हुए आ रहे हैं, वो वही कंपनी का प्रेफर करते हैं, तो आपका शायद नहीं भी चले। लेकिन उसी की जगह अगर आप प्लेन biscuits बनाते हो और वो भी अलग-अलग फ्लेवर्स के अगर आप बनाते हो जो मार्केट में नहीं है और आपकी एक स्पेशलिटी है उसमें, तो लोग उसे प्रेफर करेंगे। तो वैसे ही आप उस डिमांड को देखिए कि कौन सी कहाँ से कौन से टाइप के biscuit की डिमांड आ रही है। उसके बाद कैसे आपको सप्लाई करना है, कहाँ कहाँ पर आपको सप्लाई करना है, प्राइस आपको क्या सेट करनी है, आपकी क्वालिटी कैसी होगी, कैसी क्वांटिटी आप दोगे लोगों को, कितनी प्राइस में। तो ये सारी चीज़ें पहले आपको रिसर्च करना है, उसी के बाद आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं रॉ मटेरियल की। तो यहाँ पर आपको sugar, salt, milk powder, ghee, yeast, essence, edible colours, तो यहाँ पर आपको ये ही रॉ मटेरियल चाहिए होगा। और कुछ, अ, फ्लोर या आटा, मतलब आटा या डिफरेंट टाइप के जो भी आटा होता है जिससे आप बनाना चाहते हो biscuit, वो बस ये ही रॉ मटेरियल है जो जिससे आप बना सकते हो।
और जिस टाइप के फ्लेवर आपको चाहिए, आप जिस टाइप का फ्लेवर बनाना चाहते हो biscuit में, वो फ्लेवर आपको लाने पड़ेंगे। तो यही रॉ मटेरियल है जो आपको biscuit बनाने के लिए चाहिए। अब बात करते हैं Machinery की। तो यहाँ पर हमने जो इक्विपमेंट है वो भी सब लिखे हैं। आप इतनी सारी मशीन्स के नाम देके चौंक मत जाना, यहाँ पर हमने इक्विपमेंट भी लिखे हैं। Biscuit baking oven, cooling conveyor, cooling tunnel, depanner, distributor, dough mixer, flow shifter, laminator, moulder, oil sprayer, packaging machine, pressure board, rotary cutters, rotary moulder, sheet cutting unit, slab slicer और स्प्रेडर। तो ये मशीन्स और ये इक्विपमेंट आपको इस बिज़नेस में चाहिए होंगे। यहाँ पर कुछ दो तीन मशीन है जो थोड़ी आपको कॉस्टली पड़ सकती है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें आपको बहुत ही सस्ते, मतलब कम रुपए में आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी। अगर आप होलसेलर के पास से लेते हो तो आपको बहुत ही सस्ते भाव में आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग की। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको मिक्सिंग करना पड़ेगा, उसके बाद मोल्ड, उसके बाद बेक करना पड़ेगा, फिर आपको ठंडा कूलिंग करना पड़ेगा और एट द एंड आपको पैक करके उसको मार्केट में सेल करना है। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो यहाँ पर आपको पाँच से आठ लाख रुपए लगेंगे एज अ इन्वेस्टमेंट। इतना कैपिटल आपको चाहिए होगा इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए। अगर आप और भी बड़ा बिजनेस ओपन करते हो, आपकी और भी कैपेसिटी है, अगर आप ज़्यादा कैपेसिटी वाली मशीन्स बाय करते हो तो आपका जो कैपिटल है वो इंक्रीज हो जाएगा। बाकी मिनिमम आपको इतना कैपिटल चाहिए होगा जिससे आप अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं टारगेटेड Customers की। तो यहाँ पर local market, coffee shop, parties and ceremony, breakfast service, wholesale market, online market जैसे कि Snapdeal, big basket, Amazon, Flipkart, ऐसी बहुत सारी साइट है जहाँ पर आप ऑनलाइन सेल कर सकते हो। उसके बाद सुपर मार्केट हो गए, मॉल्स हो गए, यहाँ पर भी आप अपने biscuits को सेल कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे Customers आपको मार्केट में मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप एक अच्छी क्वालिटी और एक अच्छा टेस्ट लोगों को प्रोवाइड करते हो तो आपको बहुत ही इजीली और अच्छे खासे कस्टमर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटजीज। तो यहाँ पर आपको digital marketing, advertising, sales promotion, direct marketing, इनका भी साथ आपको लेना पड़ेगा, इन चीज़ों की भी उपयोग, इनको भी उपयोग आपको करना पड़ेगा। और ये स्ट्रेटजीज यूज़ करके जब लोगों को पता चलेगा तो इससे आपका बिजनेस और भी जल्दी ग्रो होगा और मार्केटिंग स्ट्रेटजीज से आपका बिजनेस बहुत ज़्यादा चांसेस है जल्दी से जल्दी ग्रो हो। तो इन स्ट्रेटजीज को आप online as well as offline use कर सकते हो।
अब बात करते हैं Area की, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा Area नहीं चाहिए, 800 से 1200 स्क्वायर फीट के बीच में आपको Area चाहिए, जो भी आपको सूटेबल लगे आपकी मशीन्स और सब सेटअप होने के लिए। और 3 से 5 लोग चाहिए होंगे इस बिज़नेस के लिए। लाइसेंस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फर्म को रजिस्टर करना पड़ेगा, ट्रेड लाइसेंस, एमएसएमई उद्योग आधार, GST, IEC code, trademark, FSSAI registration, pollution control board. तो ये सारे लाइसेंस इशू करने पड़ेंगे आपके बिजनेस को चलाने के लिए। आईईसी कोड अगर आपको एक्सपोर्ट करना है out of the city then only, और अगर आपको नहीं करना हो तो आप आईईसी कोड नहीं, आप लाइसेंस लो तो भी चलेगा। प्रॉफिटेबिलिटी, तो यहाँ पर आपको स्टार्ट में 30 टू 40% अप्रॉक्सीमेट प्रॉफिट हो सकता है। बाकी आपके प्रोडक्शन और बिजनेस मॉडल पे डिपेंड है और आप कौन से टाइप की, कैसी क्वालिटी की, कौन से साइज़ के biscuit आप मार्केट में दे रहे हो। स्पेशली आपके क्वालिटी और आप कैसे टाइप के biscuit मार्केट में दे रहे हो उन्हीं पे डिपेंड होती है आपकी प्रॉफिटेबिलिटी। तो अप्रॉक्सीमेट आपको इतना प्रॉफिट हो सकता है और अगर आपका बिजनेस सेट होता है जल्दी से जल्दी तो आपको इससे भी और भी ज़्यादा मुनाफा हो सकता है। तो ये था biscuit Manufacturing Business के बारे में, और ऐसे और भी बिजनेस हम लेकर आएंगे जिससे आपको पता चले कि आप ये बिजनेस भी कर सकते हो। तो उसके लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा बाय सब्सक्राइबिंग आवर चैनल, और साथ ही में लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.